दोस्तो सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और साथ ही प्रेस करें ये बैल का बटन ताकि आप देख पाएं वीडियो सबसे पहले और नीचे की ओर जाकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय बजरंग बली चुप चाप पीली हल्दी से करें ये उपाएं कभी नहीं होगी कि धनकी कमी जै माता दी दोस्तो कैसे वो आप अप सक दोस्तो मातारानी की किर्पाब पाने के लिए कमेंट में जै बजरंग बली भी आप लिख सकते हैं माता-रानी आप सभी की मनु कामनाय ओर जीवन का कोई भी छेत्र खानवान से लेकर धारमिकार्यक्रम हल्दी का प्रय जोई में तो प्रयोग किया ही जाता है, जो खाने के रम को और खुबसूरत बना देता है, वहीं दूसरी हो इसका प्रयोग धार्मिक रूप से भी किया जाता है, दोस्तो धन एक ऐसी चीज है, जो जिस व्यक्ति के पास भी होता है, उसे हर जगा मान सम्मान की प्राप्ति होत दनका होना बेहत आवशक है जाने की सारे धार्मिक उपाए आसानी से हल्दी के माध्यम से पूरे किये जाते हैं जिससे आपके जीवन में आने वाली हर प्रकार के परिसानी को छोटी सी हल्दी दूर कर सकती है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना करें यह उपाए कभी नहीं होगी धनकी कमी आप अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करना ना भूले और मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राब करना ना भूले और साथ ही बेल के आइकन को दवाना ना भूले ताकि आपको लेटे संबंदी पहल पाते हैं हो تवेल संब्सक्रां में, हल्दी के पीले रंग को दार्मिक शेटर में दार्मिक ग्रंत और कंत्री कोपायां जिससे आपके जीवन में कभी भी धन की हानी नहीं होती, धन्दा कभी मंदा नहीं होता है, धन आदी, धन्दे, दुकान आदी को मजबूत करने के लिए यह एक राममान इलाज बताया गया है, अब आप सभी सोच रहे होंगे कि पीली हल्दी को ब्रेशपती ग्रय को मजबू में पहने या अपने गले में डाल ले, यह टोटका पीले पुक्राज की तरह कारे करता है, जो ब्रेशपती को मजबूत करने में साहिता देता है, अगर आप भी हल्दी धारण करने का मन बना रहे हैं, तो इसे आपके किसी भी गुरुवार के दिन धारण कर सकते हैं, इसे आपके जीवन में आ रही हर प्रकार की धनसंबंदी परिशानी दूर हो सकती है। दोस्तों हम समने पीली हल्दी के बारे में तो सुना है। परंतु काली हल्दी वीजधर्ती पर पाई जाती है। इसके बारे में सायधी कुछ लोगों ने सुना होगा। काली हल्दी का प्रयोग जोतिशिय और तंत्र सास्त्र में विशेश रूप से किया जाता है यह अनेकों प्रकार के टोने टोटकों को दूर करने में साहता करती है और हमें दुरबार्गे से भी बचाती है आईए दोस्तों हम जानते हैं कुछ आसान और खास हुपाए अगर आप काली हल्दी का प्रयोग करना चाहते हैं तो इसके लिए केवल आपको घर से निकलने से पहले काली हल्दी का तिलक अपने माते पर लगाना है इसके बाद आप जिस भी काम के लिए निकलेंगे उसमें आ और सारा धन माला कमाया जाए तो आप आप अपने पास पीली में कायान अवश्य रखे अगर आपके पास दण नहीं रुखता है अनायश्य भर्च आपके लगे तो यह आपको उपाय जरूर करना चाहिए, इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हैं, आपके घर में हमेशा धन संचय होता रहे, धन इकटा होता रहे, इसके लिए आपको एक चांदी की डिब्बी लेनी है, चांदी की डिब्बी आप सुनार के यहां से ले सकत अगर चांदी की डिब्बी आपको ना मिले तो आप माचिस की डिब्बी का भी प्रयोक कर सकते हैं लेकिर अच्छा रहेगा कि आप चांदी की डिब्बी लेकर आए इसके बाद आपको चाहिए बस थोड़ी सी हल्दी हल्दी के बाद आपको लेनी है थोड़ी सी नाग केसर दोस्तों अगर नाप केसर ना मिले तो इसके स्थान पर आप साधरन केसर भी ले सकते हैं, अब आपको इसे माचिस की डिबी में या पर चांदी की डबी में इसे रख देना है, इसके बाद आपको इसे रख देने के बाद माता लक्षमी को याद करना है, और माता लक्षमी के चरणों से इस परस इसे करा देना है इस परस करा देने के बाद आपको इसे वहां रख देना है जहां पर भी आप अपने घर में धन खटा करते हैं, धन संचे करते हैं, तेजोरी में, अलमारी में, सूटकेस में, बैग में, आदि जहां भी आपने घर में धन को रखते हैं, उ दन आने के जितने भी रास्ते हैं, आपकी उनमें जो भी अर्चने आ रही हैं, वे सभी दूर होने लगेगी, और धन प्रकार की, धन से सम्मंद्धी हर प्रकार की परिशानी से आपको छुटकारा मिलेगा, इसके साथ ही दोस्तों, आपको एक और आसान और खास उपाय बतात हैं, दोस्तों, जब भी आप नाते हैं, तो नाने के पानी में और थोड़ी सी हल्दी मिला ले, तो इससे आपके जीवन में हर प्रकार की परिशानी से चुटकारा मिलता है, इसके साथ ही अगर आप सूरे को जल देते हैं, और आप चाहते हैं, कि आपकी मनुकामना जल्दी पूर्ण हो, तो आप आज के बाद जब भी सूरे को जल दे, उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला ले, और उसके बाद सूरे को जल देते रहें, और देते वक्त अपनी मनुकामना अवश्य मांगे, आपको जीवन में आपको सपलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक हैं, सभी से सूरे देव से आपको किरपा प्राप्त होने की वज़े से मुक्ती मिल जाएगी, और आपके जीवन में कभी भी धनके परिशानी नहीं होगी, अब इसके बाद जब आप सूरे देव को जल चड़ा दे, तो जल चड़ाने के बाद आप उस लोटे पर हल्दी ल जरूर लगाएं, इससे जल्दी ही आपको हर समस्या से मुक्ती मिलेगी, हर समस्या दूर हो जाएगी, मात्र अगर आप इस उपाय को एक महीना कर लेते हैं, तो इससे आपके जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की नकारादमत उर्जन नहीं आएगी, ना कभी भी आपके क कोई काम बिगडेंगे, और धन सम्मंदी समस्या दूर हो जाएगी, हर प्रकार की परेशानी जो भी आपको परेशान करती है, जैसे कि बीमारी है, अगर बीमारी से परेशान रहते हैं, तो वह भी आपकी दूर हो जाएगी, वास्तु की द्रिष्टी से ये काफी महतोपु होना, दुनिया भर की परेशानी हमें वास्तु दोस्त की बज़े से भी होती है, हल्दी एक ऐसी चीज है, जिसे आप बड़ी आसानी से वास्तु दोस्त और नकारात्म उर्जा को दूर कर सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप अपने घर में कोई भी से अरिजान करते हैं, और भगवान की पूजा करते हैं, उस से हल्दी का प्रयोक जरू करते हैं, क्योंकि इससे हर प्रकार के नकारतमक उर्जा बाहर निकल जाती है, ऐसा माना जाता है कि नाने के पानी में हल्दी डालकर दोस्त NAN किया और आपको कभी भी किसी भी कारे में अगर आपको भेज दिया जाए तो आप उसमें सफलता प्राप्त करके ही वापस लोटेंगे, जिस भी कारे में आप जाएंगे उसमें कभी भी आपको असफलता का मूर नहीं देखना पड़ेगा, दोस्तों अगर आप माता लक्षमी को प काली हल्दी। जीहांदों काली हल्दी। आप काली हल्दी मार्केट से ला सकते हैं कि और कि बीपंसादी की दुकान पर आपको आसानी बना लेनी है इसको आपको बांध लेना है और इसके बाद आपको इस पोटली को वहां रखना है जहां आप धन रखते हैं आप देखेंगे माता लक्ष्मी की किरपा आप पर हमेशा बनी रहेगी माता लक्ष्मी आपके घर में बंडार भरती रहेगी इसी के साथ अगर आप क आपके घर में धन विर्दी होगी कभी भी आपको असफलता के सामने नहीं करना पड़ेगा और आपके बेवसाय में निरंतर अगर आपको गिरावट आ रही हो यह आपको किसी भी गुरुवार के दिन करना है आपको पीले कपड़े में काली हल्दी लेनी है उसमें 11 बार अभ तो मंत्र हम आपको बता देते हैं विश्णु मंत्र है ओम नमो भगवते वाशु देवाए नमा इस मंत्र का आपको 108 बार जाब कर देना है और 108 बार करने पर एक माला होती है दोस्तों इस प्रकार से आपको 11 बार करनी है तो यह 11 बार अभी मंत्रित हो जाएगी पोटली ज इससे आपको वहां पर रख देना है जहां पर आप अपना धन संचय करते हैं धन रखते हैं तेजोरी में सूटकेस में बैग में जहां भी आप रखते हैं वहां पर आपको से रख देना है इससे आपके नोकरी या व्यववसाइब जो भी परिसानी आ रही थी वह दूर होगी आपका वेबसाइट दिन दूनी रात चोग दिन तरक्की करेगा दोस्ता अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपसे लाइक करना ना भूले और वीडियो में अंत में आपको री वीडियो देख चुके हैं आप कमेंट लिखें जय बजरंग बली जय मात आदी जो भी भगवान को आप मानते हैं वो अवश्य लिखें तो दोस्तों मुझसे जोड़े रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही साथ दोस्तों आज की वीडियो के वाल इतना ही कल फिर आपसे बुलातात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धर में जादा धन्यवाद और कमेंट बॉक्स में लिखते रहे जय बजरंग बली